हेलो दोस्तों, welcome to my channel. मैं आपकी होस्ट अनन्या और आप देख रहे हैं वंडरफुल गार्डन। तो दोस्तों, आज हम सदाबहार प्लांट की कटिंग लगाएंगे। आ, आप जानते हैं कि रेनिंग सीज़न चल रहा है और रेनिंग सीज़न में हमें सबसे ज़्यादा कटिंग्स ही लगानी चाहिए। एक प्लांट से हम हज़ारों प्लांट्स बना सकते हैं और अगर हम इन्हीं प्लांट्स को शीड से ग्रो करते हैं तो बहुत ज़्यादा प्लांट को बहुत ज़्यादा ग्रो होने में समय लग जाता है। लेकिन अगर हम इन्हीं प्लांट्स को कटिंग से ग्रो करते हैं तो बहुत जल्दी ईजिली ग्रो भी हो जाते हैं और फ्लावरिंग पे भी आ जाता है प्लांट। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं मैंने ऊपर की ही टिप ले रही हूँ। जो हमारे सदाबहार के प्लांट्स होते हैं, आप ऊपर की ही टिप आराम से ले लीजिए, ये बहुत आराम से ग्रो हो जाती है क्योंकि मैंने बहुत प्लांट्स इस तरीके से ही अपने बनाए हैं। मैं शीड से बहुत कम ग्रो करती हूँ, एक या दो ही प्लांट लगाती हूँ, बाकी मैं अपने कटिंग से ही तैयार करती हूँ अपने सारे प्लांट्स। और दोस्तों, मेरी जो ये सदाबहार हैं, अभी कुछ ज़्यादा ही जैसे रेनिंग सीज़न हुई थी, मैं इनकी पिंचिंग करना भूल गई थी तो इनकी लेंथ इतनी ज़्यादा हाई चली गई थी, इसीलिए मुझे इन प्लांट्स की कटिंग करना पड़ रहा है। क्योंकि प्लांट की जब हाइट काफ़ी चली जाती है तो बहुत ज़्यादा देखने में लैगी लैगी सा लगता है, अच्छा नहीं लगता। और दोस्तों, हमारा कोई भी प्लांट हो वो देखने में बुशी ही अच्छा लगता है, जो कि पूरे पॉट को एकदम से भर लेता है। जो प्लांट्स लैगी लैगी से हो जाते हैं वो देखने में कम अच्छे लगते हैं, इसीलिए मैं उन प्लांट्स की कटिंग लगाती रहती हूँ। तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ अपनी सदाबहार की कटिंग्स, और वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, मेरे साथ लास्ट तक बने रहें। वीडियो पे अगर पहली बार आएँ तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन बटन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। तो दोस्तों चलो अपनी अब हम कटिंग्स जितनी भी हमने कट करी हैं इनको हम अब लगाते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हमें इसमें एक काम करना है, जितनी भी हमारी कटिंग्स हैं इनके नीचे की जितनी भी एक्स्ट्रा लीफ होती है हम उन्हें हटा देते हैं। और मैं आपको इन सारी कटिंग्स की सारी लीव्स और जितने भी इनमें सीड बने हुए हैं मैं सबकी इन सबको अपनी कटिंग से निकाल देंगे। और दोस्तों अगर हम इनकी प्लांट्स की लीफ नहीं हटाते हैं तो हमारा प्लांट ग्रो होने में समय ले लेता है, टाइम ले लेता है, बहुत ज़्यादा कटिंग्स ग्रो नहीं हो पाती हैं। अगर इनकी कुछ लीव्स हम मिट्टी में लगा देते हैं तो उनमें भी फंगस लगने के चांस ज़्यादा हो जाते हैं, तब भी हमारा प्लांट जो कटिंग होती है वो ग्रो नहीं होती है। और गाइज़ आप देख सकते हैं जितने भी मैंने अपनी कटिंग्स को अच्छे से इनकी लीव्स और शीट हटा करके मैंने पानी में डाल दिया था, जिससे कि हमारी जो कटिंग्स है मुरझाए ना। आप भी ऐसा कर सकते हैं, क्योंकि मैं हमेशा ऐसे ही करती हूँ। अगर ये दो दिन, तीन दिन, चार दिन, पाँच दिन भी पानी में पड़ी रहेंगी तो इन प्लांट्स की, इन कटिंग का कुछ नहीं बिगड़ने वाला। जब आपको समय मिले तब आप अपने प्लांट्स की कटिंग लगा सकते हैं। तो गाइस मैंने मेरे इस पॉट में पहले से ही सोइल थी और सोइल इसमें वही है दोस्तों, मैं हमेशा अपने हर एक प्लांट के लिए वेल ड्रेन सोइल तैयार करती हूँ। इसमें सैंड और हमारी नॉर्मल जो गार्डन सॉइल होती है वही है और आप किसी भी टूल से होल कर सकते हैं। दोस्तों हमारे कुछ प्लांट्स ऐसे होते हैं, अगर उनमें आप हल्दी, चीनी पाउडर या आप एलोवेरा या रूटीन हार्मोन्स भी नहीं लगाते हैं वो तब भी ग्रो हो जाती हैं। उनमें से एक हमारी सदाबहार भी होती है। मैंने अपने सदाबहार बहुत प्लांट कटिंग से ही रेडी किए हैं दोस्तों, ये मेरा एक्सपीरियंस रहा है काफ़ी। तो मैं आपको इसी वीडियो में कुछ अपनी सदाबहार की और और बहुत सारी मेरी कटिंग्स हैं जिनकी मैं आपको इसी वीडियो में अपडेट देने वाली हूँ। और अभी जो मैं कटिंग्स लगा रही हूँ दोस्तों, इनकी अपडेट मैं किसी और वीडियो में दूँगी। तो ये देखिए दोस्तों, सिर्फ एक नोड ही मैं मिट्टी के अंदर डाल रही हूँ, जिससे कि इसमें, क्योंकि नोड से ही रूट्स निकलती हैं और मैं कोई रूटीन हार्मोन्स या कुछ भी नहीं लगा रही हूँ। दोस्तों सदाबहार की कोई सी भी वैरायटी है, आप सबकी ही कटिंग्स इस तरीके से लगा सकते हैं। मैंने मैंने दोनों ही अपनी प्लांट्स की कटिंग लगाई हैं, चाहे वो मेरा देसी हो या वेरीगेटेड हो। मैं आपको इसी वीडियो में उसकी अपडेट देने वाली हूँ। तो चलो दोस्तों, मैं आपको अपने और प्लांट्स की कटिंग दिखाती हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये मेरे दोनों ही प्लांट्स की कटिंग है, जो देसी भी है और वेरीगेटेड भी है। कुछ मेरी लालसा की प्लांट की कटिंग है। तीन कटिंग लगाई है मैंने इसमें फोर ओ क्लॉक की। और आप देख सकते हैं दोस्तों कितने अच्छे से मेरी कटिंग अभी तक हेल्दी हैं, चल रही हैं और इसमें छोटी छोटी लीफ भी आने लगी हैं। तो इसका मतलब मेरी कटिंग सक्सेसफुल हो चुकी है, लग चुकी हैं। और अभी मैं आपको और अपनी कटिंग्स दिखाती हूँ। देखिए दोस्तों, ये मेरी सदाबहार की कटिंग थी जो कि मैंने दो हफ्ते पहले लगाई थी और ये अभी तक हरी भरी है। और इसमें नीचे भी छोटी छोटी आप देख सकते हैं नोड एरिया से लीफ आने शुरू हो चुकी हैं, इसका मतलब ये भी लग चुकी है। और ये मेरे टर्टल वाइन की कटिंग थी। टर्टल वाइन तो बहुत ईजीली लग जाती है क्योंकि इनमें ऑलरेडी पहले से ही रूट्स होती हैं। तो दोस्तों अगर आपने टर्टल टर्टल वाइन से रिलेटेड आप कोई जानकारी लेना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल पर विजिट कर सकते हैं, क्योंकि मैंने इसकी ऑलरेडी दो तीन वीडियो डाली हुई हैं। और दोस्तों ये देखिए, ये है मेरी लाल टैना की कटिंग्स जिस पे पिंक कलर की फ्लावरिंग होती है। और अब मैं इसकी जितनी भी बड़ी बड़ी लीव्स हैं उनको कट कर दूंगी, क्योंकि दोस्तों ये एनर्जी हमारा प्लांट्स जो सबसे ज़्यादा इन्हीं लीव्स को दे रहा है, जबकि इनकी कोई ज़रूरत नहीं है। अगर मैं इनको कट कर दूंगी तो वो छोटी वाली लीफ को देना शुरू कर देगा प्लांट, और मेरी जो कटिंग मैंने लगाया है वो और अच्छे से ग्रोथ पे आ जाएंगी। दोस्तों इसमें मेरी एक कटिंग ख़राब हो चुकी है जो कि कॉर्नर पे आप देख सकते हैं। इसीलिए दोस्तों आप जब भी कटिंग लगाएं तो एक्स्ट्रा ही कटिंग लगाएं, क्योंकि अगर एक दो कटिंग भी आपकी ख़राब होती है तो कुछ कटिंग तो आपकी चल जाएंगी। मैंने इसमें चार कटिंग लगाई थी जो कि मेरी एक ख़राब हो गई थी, और एक मैंने इसमें पेंसिल कैक्टस की कटिंग लगाई हुई है। आप देख सकते हैं कितने अच्छे से वो भी चल रही है मेरी कटिंग। जब आप अपनी कटिंग्स लगाएं तो दोस्तों ज़रूर चेक करते रहें, क्योंकि अगर कोई कटिंग ख़राब हो जाती है ना तो आप उसे वहाँ से निकाल दें, नहीं तो वहाँ से ना फंगस लगना शुरू हो जाता है। जिस तरीके से मैंने अपनी कटिंग्स को, ख़राब कटिंग को निकाल दिया है, आप भी ऐसे निकाल सकते हैं। और दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। I hope आपको वीडियो थोड़ी बहुत भी यूज़फुल लगी हो। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलती हूँ अपनी किसी नेक्स्ट वीडियो में। बाय।